आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी Paneer Paratha बनाने की रेसिपी। Paneer Paratha बहुत ही ईजीएस्ट तरीके से मैं आपको सिखाऊँगी और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। तो आइए सबसे पहले हम लगाते हैं इसका आटा। तो आटा हमने लगाया है, यहाँ पर हमने गेहूँ का आटा लिया है तीन कप। इसके अंदर हमने डाला है थोड़ा सा नमक और साथ में इसके अंदर हम थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते जाएँगे और इसका परफेक्ट आटा गूंद के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने थोड़ा थोड़ा पानी लिया था और इसका जो आटा है हमारा बन के तैयार हो चुका है। तो आटे के अंदर अब हम मिलाएँगे यहाँ पर डेढ़ चम्मच इसके अंदर हम ऐड करेंगे रिफाइंड ऑयल। रिफाइंड ऑयल ना हो तो इसके अंदर आप डेढ़ चम्मच घी भी ऐड कर सकते हैं। तो आटे के अंदर अब हम ऐड कर देते हैं ऑयल। आटे के अंदर ऑयल डालने से जो हमारा जो हमारा पराठा होता है वो बहुत ही बढ़िया बनता है और जो हमारी स्टफिंग होती है वो पराठे के बीच में से निकलती नहीं है। तो इसके बाद में हमने यहाँ पर आटे को सेट होने के लिए पंद्रह मिनट के लिए रख दिया है। इसके बाद में हम यहाँ पर पनीर की स्टफिंग बनाकर तैयार कर लेते हैं। स्टफिंग बनाने के लिए हमने 250 ग्राम लिया है पनीर। उसको हम हाथ से ही मैश कर देंगे। मैश करने के बाद हम थोड़े से मसाले करेंगे ऐड। तो हमने यहाँ पर आधी छोटी चम्मच लिया है लाल मिर्ची पाउडर, आधी छोटी चम्मच हमने लिया है धनिया पाउडर, साथ में हमने आधी छोटी चम्मच लिया है हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच हमने डाला है जीरा, साथ में डाला है थोड़ा सा नमक, ऊपर से हमने डाला है चाट मसाला, पनीर स्टफिंग रेडी हो चुकी है। यहाँ पर हमने लिया है आटे का एक गोला और सबसे पहले इसको हमने प्लेन बना लिया है। इसके बाद में हमने यहाँ पर इसके अंदर डेढ़ चम्मच ऐड करा है पनीर स्टफिंग। इसको हम स्क्वायर शेप रखेंगे तो यहाँ पर मैं आपको दो मेथड सिखाऊँगी। फर्स्ट मेथड है, इसको हम स्क्वायर शेप का बनाएँगे। तो इस तरीके से हम पराठे को बेल लेंगे और बेलने के बाद हमने यहाँ पर तवे को गर्म कर लिया है और तवा गर्म हो चुका है तो हम पराठे को इसके ऊपर रख देंगे। पराठा इसके ऊपर रख दिया है, जब ये एक साइड से हमारा सिक जाएगा तो इसको हम पलट लेंगे दूसरी साइड से सेकने के लिए। हमने यहाँ पर इसकी मीडियम फ्लेम रखी है और जो ये नीचे की साइड से भी इसको सिक चुका है पराठा तो हम ऊपर वाली साइड पे हल्का सा ऑयल अप्लाई करके इसको पलट कर सेक लेंगे। तो फर्स्ट पराठा रेडी हो चुका है। सेकंड मेथड होता है, सबसे पहले इस तरीके से आटे की हम यहाँ पर कटोरी बना लेंगे और उसके अंदर हम भरेंगे यहाँ पर दो चम्मच स्टफिंग। इसके बाद में हम थोड़ा सा सूखा आटा लगाने के बाद इसको बेलते जाएँगे और इसको हम यहाँ पर पतला कर लेंगे। तो इसी तरीके से हम यहाँ पर एक बार और सूखा आटा लगाकर इसको प्लेन कर लेंगे। तो इस तरीके से हमें गोल शेप का जो है हमारा पराठा रेडी हो जाएगा। इसको भी हमने तवे पे रख दिया है सिकने के लिए। तो नीचे की साइड से सिक चुका है, इसको अब हम पलट के सेक लेते हैं। तो सबसे पहले हमने ऊपर की साइड पे यहाँ पे अप्लाई किया है ऑयल और इसको हम नीचे की साइड से यहाँ पे पका लेंगे। तो हमारा पराठा आप देख सकते हैं कितना फूल के बना है और इस तरीके से आप पराठा बना सकते हैं। तो अगर आपसे Paneer Paratha नहीं बनता है तो आप इन दोनों मेथड से बना सकते हैं। इससे जो हमारा पराठा होता है इजीली बन जाता है और ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं बनता।
तो पराठे के साथ में आप सर्व कर सकते हैं दही, साथ में आप इसके अचार रखिए और साथ में आप खाएँ पन, बटर। तो जो Paneer Paratha होता है खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। इस रेसिपी को आप भी ज़रूर ट्राई करें और आज की रेसिपी आपको कैसी लगी वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। अगर आपको मेरी video अच्छी लगती है तो आप प्लीज़ लाइक करें, चैनल पर नए हो तो आप सब्सक्राइब करें और आप मेरी video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ में इसी तरीके की video के लिए आप मेरे साथ इंस्टाग्राम पर भी जुड़ सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम की आईडी है madhukirasoi और साथ में आप मुझे यूट्यूब पर भी सब्सक्राइब करें madhukirasoi।